सर नमस्कार।
नमस्कार,
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम Kalpesh Bai shah,
कल्पेश जी कहाँ से आए हैं आप?
मैं गांव छोटा उदयपुर गुजरात से आया हूँ।
सर Sant rampal ji maharaj से कब जुड़े आप?
जी मैं चौबीस अक्टूबर 2010 को जुड़ा।
Sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
जी हमारे घर में जो पारंपरिक पूजाएं हो रही थी, जैसे शिव जी की हम पूजा करते थे, या हनुमान जी को हमने इष्ट बनाया था और चामुंडा माँ को हमने कुलदेवी के रूप में पूज रखा था, और भी जैसे नवरात्रा कर रहे थे और सावन महीने में हम शिव जी का मतलब आ, महीने का हम उपवास रखते थे। तो ये सारी मतलब जो हमारे घर में चली आ रही थी जो पूजा थी, हम भी उसी को सत्य मान के पूजा कर रहे थे। जी
सर Sant rampal ji maharaj से कैसे जुड़ना हुआ आपका? क्योंकि आप गुजरात से संबंध रखते हैं और हज़ारों किलोमीटर दूर आप हरियाणा में sant rampal ji maharaj से जुड़े, कैसे?
जी ऐसा हुआ कि हमारी जो बुआ जी हैं वो राजस्थान से बिलोंग करते हैं, तो उनकी लड़की को बीमारी थी, गठिया बाई हो गया था। तो वो एक बार उनका लड़का मेले में गया था, वहाँ उनको भक्ति सौदागर का संदेश, ये पुस्तक की सेवा कुछ हो रही थी उधर से, तो वहाँ से उन्होंने उस पुस्तक को ग्रहण किया और उन्होंने उस पुस्तक को घर पे लाए और वहाँ से सबसे पहले हमारी बुआ जी ने नामदान दीक्षा ली और अपनी लड़की जो बीमार थी उनको दीक्षा दिलाई और उनको बहुत फ़ायदा हो गया। तो हमारे पापा जी भी थे, तो वो भी भक्ति भाव में ज़्यादा रहते थे, इधर उधर घूमते रहते थे, क्योंकि हमारी आर्थिक परेशानी शारीरिक बहुत ज़्यादा घर में हो रही थी। हमारे मम्मी को भी दमा की बीमारी थी, मम्मी तो खैर चल बसे थे बीमारी के कारण, हम बहुत दुखी हो गए थे, हमारे परेशानी बहुत ज़्यादा थी। तो हमारे पापा जी इधर उधर घूमते रहते थे कि पता नहीं कहीं से कोई लाभ हो जाए, कहीं कोई अच्छा संत मिल जाए या कोई टोना टोटका वाला मिल जाए जिससे हमारा घर का उद्धार हो जाए, धंधा नहीं हो रहा था, ये सब बहुत सारी दिक्कत हो रही थी। तो उनको बुआ जी ने संपर्क करके बताया कि यहाँ पे एक संत आए हुए हैं हरियाणा में, sant rampal ji maharaj करके, आप उनसे दीक्षा लो, उनका ज्ञान सुनो, तो वहाँ पे जाने के बाद आपको हो सकता है कि आपका कष्ट निवारण हो जाए।
तो सर क्या आप लोगों को जो कष्ट थे sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या वो ठीक हो गई?
हाँ जी बिल्कुल, आ, हमारे सबसे पहले घर में हमारे पापा जी ने नाम उपदेश लिया और sant rampal ji maharaj से दीक्षा ली, और वो दीक्षा लेने के बाद में उसके बाद में फिर मैं भी जुड़ा, क्योंकि वो पापा जी वहाँ से आए थे आश्रम से और डीवीडी कैसेट और सब लाए थे।
सर हम जिन भी लोगों का इंटरव्यू लेते हैं वो कहते हैं कि sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेते ही ठीक हो जाते हैं, जैसे ही वो आशीर्वाद देते हैं कैंसर जैसी भयानक बीमारियां ठीक हो जाती है। आपके परिवार में भी काफ़ी सदस्य बीमार रहे हैं, आपको भी बहुत सारी आपत्तियों का सामना करना पड़ा है। आपका क्या अनुभव रहा है sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद? आपकी क्या क्या समस्याएं दूर हुई है, आपको क्या लाभ हुए?
सबसे पहले तो हमें आर्थिक लाभ से हम ज़्यादा परेशान थे, तो हमें आर्थिक लाभ सबसे ज़्यादा हुआ, क्योंकि Sant rampal ji Maharaj से जुड़ने से पहले हमारे हमको कम से कम 15 लाख का कर्जा था, वो जो हमें मार्केट में देना था वो हमारे पास कुछ भी नहीं था और हमें सब जगह से कर्जा देना था। सबसे पहले हमारे को नाम दीक्षा लेने के बाद सबसे पहले वो कर्जा कैसे फ्री हो गया पता ही नहीं चला। उसके बाद दास के पास घर में भी कुछ भी नहीं था, पूरा घर खाली था, बिजनेस भी कुछ भी नहीं था। दास ने परमात्मा को आश्रम में फ़ोन किया, वहाँ से रिक्वेस्ट की, आश्रम गए, मालिक का आशीर्वाद लिया, हमने प्रार्थना की और गुरुजी ने बोला कि कोई बात नहीं बेटा, आप कर लो, मालिक दया करेंगे। तो Sant rampal ji की दया से हमने बिजनेस स्टार्ट किया और उसके बाद हमें बिजनेस में इतनी उन्नति मिली कि आज हमारे पास टाइम नहीं है, हमको कस्टमर को मना करना पड़ता है कब आप जाओ, अब हमें भक्ति करनी है, भक्ति के लिए समय दो, हमें पैसा नहीं चाहिए, अब हमें पैसा बिल्कुल नहीं चाहिए, हमें भक्ति चाहिए, भक्ति दान दो गुरुजी, हम ऐसा बोलते हैं Sant rampal ji Maharaj को।
सर, और क्या लाभ मिले?
और अभी वैसे आर्थिक लाभ मेरे को बहुत ही ज़्यादा हुए हैं, इसलिए मैं आर्थिक लाभ ज़्यादा बता रहा हूँ, क्योंकि अभी मेरे पास घर में जो किराए का मकान था वो किराए का मकान में चारों तरफ माल पड़ा हुआ है, तो वहाँ पे मेरे को माल रखने की जगह नहीं थी। सब बोलते थे कस्टमर आके आपको एक मकान चाहिए, आपको मकान चाहिए, मकान कैसे ले, मकान कोई बातों से थोड़ी मिलता है। आज आप भी जानते हो डिस्ट्रिक्ट लेवल में मकान है, 30-35 लाख रुपए का मकान होता है, दास कहाँ से लाएगा इतने रुपए। तो मालिक ने वो भी सुन लिया। अभी अभी में मालिक ने मेरे को दास को Sant rampal ji Maharaj ने कृपा करी और एक 30 लाख की कुटिया भी दिलवा दी।
सर, एक बारीकी आपसे जानना चाहेंगे कि Sant rampal ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको आर्थिक लाभ कैसे मिल रहे हैं? भक्ति तो आप पहले ही कर रहे थे, लेकिन अब ऐसा क्या चेंज हुआ है कि आपको आर्थिक लाभ मिल रहे हैं? और क्या लोग इस बात पे विश्वास करेंगे कि किसी संत से नाम दीक्षा लेने के बाद आर्थिक लाभ हुए? आप इस बात को समझाइए कि आप भक्ति पहले भी कर रहे थे और आप भक्ति अब भी कर रहे हैं, तो अब आपको भक्ति करने से लाभ क्यों मिल रहे हैं, जबकि पहले भक्ति करने से आपको लाभ क्यों नहीं मिल रहे थे?
जी, Sant rampal ji Maharaj के सत्संग जब हमने सुने तो Sant rampal ji Maharaj ने हमको बताया कि जो अभी तक हम पिछली पूजाएं कर रहे थे जिनसे हमें फ़ायदा नहीं हो पा रहा था, जिन भी देवी देवताओं की हम पूजा कर रहे थे, तो वो हमारी पूजा गलत थी, वो प्रोसेस ही गलत थी, क्योंकि वो शास्त्र विरुद्ध थी। जो कि गीता जी के अध्याय नंबर 16 श्लोक नंबर 23 में साफ लिखा है कि जो मनुष्य शास्त्र विधि को त्याग के मनमाना आचरण करेगा उसको न तो कोई गति मिलेगी, न सुख प्राप्त होगा, न ही सिद्धि प्राप्त होगी। तो हमारी पूजा ही गलत थी, हमारी प्रोसेस ही गलत थी, हमें लाभ कहाँ से मिलेगा। तो Sant rampal ji Maharaj ने हमको सही दिशा दी, सही ज्ञान दिया, शास्त्र के अनुसार हमको भक्ति दी, जिससे उन मंत्रों के जाप करने से और उस विधि से हमको ये फ़ायदा ऑटोमेटिकली गुरु जी की कृपा से, Sant rampal ji Maharaj की कृपा से हमें प्राप्त हुए। जी।
सर, यदि बात नशे और दहेज की करते हैं और उसको जब ख़त्म करने की बात आती है तो Sant rampal ji Maharaj का सबसे पहले नंबर पर नाम आता है। आज एक बहुत बड़ी मुहिम Sant rampal ji Maharaj ने नशे और दहेज के खिलाफ चला रखी है। नशे को और दहेज को समाज से जड़ से ख़त्म करने के लिए Sant rampal ji Maharaj एक विशेष योगदान दे रहे हैं। सर, आप लोगों ने आखिर इस मुहिम को कैसे कामयाब किया? ऐसा क्या कर रहे हैं कि आज Sant rampal ji Maharaj का पहले नंबर पर नाम लिया जाता है?
इसमें ऐसा है कि Sant rampal ji maharaj जो हैं वो इस देश में जो हमारे जो समाज में कुरीतियाँ चल रही हैं, जो पाखंडवाद चल रहा है, उसको ख़त्म करने का बीड़ा उठा है। क्योंकि Sant rampal ji maharaj स्वयं कबीर परमेश्वर के अवतार के रूप में इस धरती पर आए हैं, ये बात सभी जान ले, क्योंकि हमने तो खुद इसका अनुभव किया है। तो हमारे Sant rampal ji maharaj का यही उद्देश्य है कि इस समाज में जो दहेज के दहेज जब लिया जाता है तो इतना मतलब आ, इंसान है इतना कर्जेदार हो जाता है कि इंसान बता नहीं पाता कि मैं अपनी लड़की कैसे मतलब घर के बाहर निकालूं। यानी एक समझो कि जो बड़ा पैसे वाला होता है वो तो लड़की दे देगा, लेकिन जो बिना पैसे वाला होगा, गरीब होगा, उसके लिए तो लड़की एक दुख के समान हो जाएगी, और उसकी तीन लड़की अगर हो गई तो वो तो बेचारा वैसे ही मर जाएगा। तो Sant rampal ji maharaj ने समाज में जैसे ये दहेज है, तो हम जब दीक्षा लेते हैं तो दीक्षा लेने के टाइम पे हमको नियम बताए जाते हैं कि हमें दहेज नहीं ना लेना है ना देना है, हमें बीड़ी शराब मांस तम्बाकू कोई भी व्यसन कोई भी लाकर भी नहीं देना है, खाना तो बहुत दूर की बात है। ऐसे ऐसे हमको तीर्थ स्नान, तो इन सब को हमको वेद और शास्त्र में बताया गया कि इन सब चीज़ों से फ़ायदा नहीं होगा। ऐसे गुरुजी ने हमको कई नियम ऐसे बताए जो शास्त्र के अनुसार हमें करने हैं, तभी हमें भक्ति का सही फ़ायदा हो पाएगा।
सर, आप गुजरात से बिलोंग करते हैं, निश्चित ही निस्संदेह ही आपको बहुत सारे लाभ हुए होंगे, तभी आपने सैकड़ों किलोमीटर दूर हिसार में Sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा ली। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि उस संत पर बहुत सारे गंभीर आरोप लगते हैं और उस संत को जेल में डाल दिया जाता है। इस बारे में आपके क्या विचार हैं?
इसमें ऐसा है कि अब हमारे Sant rampal ji maharaj हैं तो वो जो ज्ञान बता रहे हैं वो शास्त्र के अनुसार बता रहे हैं, और अन्य जो संत हैं वो शास्त्र के विरुद्ध ज्ञान बता रहे हैं, उनसे फ़ायदा नहीं हो पा रहा है। और हमारे संत गुरु Sant rampal ji maharaj हैं वो शास्त्र के अनुसार भक्ति बता रहे हैं, तो उनको जो भी उनके मतलब दुखी लोग वहाँ पे आते हैं आश्रम में बरवाला में, तो वहाँ उनका कष्ट तुरंत ही दूर हो जाता है, क्योंकि वहाँ सही शास्त्र अनुसार भक्ति मिल जाती है। और अन्य जो धर्म पंथ जो चल रहे हैं वहाँ पर कहीं भी चल रहे हैं, तो उनको उस भक्ति से सैकड़ों वर्षों से वहाँ लगे हुए हैं, लेकिन उनको फ़ायदा नहीं हो पा रहा है। और कैसे कोई अगर हमारा भक्त वहाँ उसको दुखियारे को मिल जाता है कि आप Sant rampal ji maharaj के शरण में चलो, वहाँ जाने से आपको ये सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। Sant rampal ji maharaj जो आशीर्वाद देते हैं तो वो आशीर्वाद में ही इतनी शक्ति है, और उनके जो मंत्र हैं जो शास्त्र अनुसार है, उनकी जो प्रोसेस है जो शास्त्र के अनुसार है, उससे ऑटोमेटिकली सारे लाभ प्राप्त हो जाते हैं। तो ये सारी बातें अन्य पंथों को, अन्य धर्मगुरुओं को ये गवारा नहीं होती जो वहाँ चल रहा है।
सर, आप अपनी भाषा में गुजरात के लोगों को Sant rampal ji maharaj के बारे में क्या संदेश देना चाहेंगे?
હું તો બસ એટલું જ કહેવા માંગુ છું અમારા ગુજરાતના બધા જ ભાઈ બહેનોને કે Sant rampal ji maharaj અન્ય દર બધા બધા જ ધર્મગુરુઓ જો એવું જ કહે છે કે તમે મારી પાસે આવો, હું ભક્તિ આપું છું, મને ગુરુ બનાવી લો, હું તમને આ મંત્ર આપીશ, તમે જાપ કરો. પણ સંત રામપાલજી મહારાજનું જ્ઞાન તમે ખાલી એક વખત સાંભળો, તમે જુઓ કે કેવી ભક્તિ બતાવે છે, કેમ આમનો આટલો પ્રચાર થઈ રહ્યો છે. આમ આ ગુરુજી એટલે જેલમાં છે છતાંય આમનો પ્રચાર જોરશોરથી થઈ રહ્યો છે, કેમ આવું થાય છે? તો આ કેવા ગુરુજી છે? તો તમે કમસે કમ એમનું જ્ઞાન સાંભળો. કેમ કે સંત રામપાલજી મહારાજ કોઈ સાધારણ મનુષ્ય આ ધરતી પર નથી આવ્યા, એ સ્વયં કબીર સાહેબના અવતાર અને સાચા ભગવાન બનીને ધરતી પર આવ્યા છે. તો તમે એમનું જ્ઞાન સાંભળો સૌથી પહેલાં અને એમની ભક્તિ જુઓ. એમનું જ્ઞાન તમને શાસ્ત્રના અનુસાર ગીતા, ચાર વેદ, કુરાન શરીફ, બાઇબલ એ અનુસાર જ્ઞાન બતાવી રહ્યા છે. અને એમના એમની ભક્તિથી આપણા ગમે એવા રોગો હોય, કેન્સર જેવી બીમારી કેમ ના હોય, આપણા ઘરમાં ખાવાના ફાફા હોય, આપણા પાસે પૈસો ના હોય, તો એ તો માલિક ફ્રીમાં આપે છે. એમના આશીર્વાદ, એમની ભક્તિ જ આપણને મળી જાય છે.
सर, Sant rampal ji Maharaj की एक पुस्तक है जीने की राह, जिसने लोकप्रियता के मामले में सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और उसकी डिमांड इतनी हो गई है कि वो लोगों को मिल नहीं पा रही है, जिस कारण से 25 लाख से ज़्यादा लोगों ने उस किताब को Sant rampal ji Maharaj की Website से डाउनलोड कर लिया है। सर, जीने की राह पुस्तक को जो लोग घर बैठे मंगवाना चाहते हैं वो कैसे प्राप्त कर सकते हैं?
इसमें ऐसा है कि Sant rampal ji Maharaj का जो सत्संग है वो डेली जो चैनल चल रहे हैं, जैसे साधना चैनल पे रोज़ शाम को सात चालीस से आठ चालीस पे नीचे पीली पट्टी चलती है, तो उसमें सारे फ़ोन नंबर दिए जाते हैं, आप उसमें एसएमएस करके भी प्राप्त कर सकते हैं। और भी जैसे पाँच छः चैनल है, श्रद्धा चैनल है, Shraddha M H one, Nepal one, Ishwar TV, Haryana TV, fast Khabar, ऐसे छः से सात चैनलों पे गुरुजी Sant rampal ji Maharaj का सत्संग चल रहा है। और हमारा जो Website है जो W W dot Jagat Guru Rampal ji Maharaj dot O R G, आप उस पर भी सर्च करें और उसको देखें, ज्ञान प्राप्त करें और परमात्मा की Sant rampal ji Maharaj की शरण में आएँ और अपना जीवन मोक्ष कराएं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सत साहिब।